Hello everyone, very good morning to all and welcome to G K Kraze YouTube channel. Guys, आज है इक्कीस जनवरी और आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे इक्कीस जनवरी के सारे इंपॉर्टेंट CURRENT AFFAIRS के क्वेश्चंस। सो, आप सभी लोग इस वीडियो को एक बार लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिए वीडियो के शुरू होने से पहले। सो, चलिए आइए शुरू करते हैं फिर आज का अपना सेशन। और पहला सवाल आपके सामने स्क्रीन पर ये रहा, इसको पढ़ के आपने आंसर देना है। हाल ही में माघी मेला उत्सव कहाँ आयोजित किया जा रहा है? महाराष्ट्र, असम, पंजाब या फिर मेघालय। सो, इसकी अगर हम बात करते हैं इस फेस्टिवल की, सिखों के द्वारा मनाया जाता है ये फेस्टिवल और ये अभी रिसेंटली शुरू किया जा रहा है पंजाब के अंदर जो है इसे मनाया गया है, यानी आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर सी। आगे बढ़ते हैं गाइस। तो अगर हम इसकी बात करते हैं तो ये कब से शुरू हुआ है? चौदह जनवरी से माघी मेला पर्व जो है मनाया जा रहा है। इस क्वेश्चन का जो सही जवाब है वो हो जाएगा पंजाब। आगे बढ़ते हैं गाइस। तो अगर हम इस मेले के बारे में थोड़ी सी बात कर लें, माघी मेला पवित्र शहर श्री मुक्तसर साहिब में हर साल जनवरी में या नानक शाही कैलेंडर के अनुसार माघ के महीने में आयोजित किया जाता है। ये सिखों के सबसे महत्वपूर्ण त्यौहार में से एक है। ये त्यौहार मुगलों के खिलाफ लड़ाई में चालीस सिख सैनिकों की शहादत का प्रतीक है। सत्रह सौ के दशक में मुगल और सिख एक दूसरे के साथ लगातार युद्धरत थे। खिदराना युद्ध तब शुरू हुआ जब सत्रह सौ चार में मुगलों द्वारा आनंदपुर साहिब की घेराबंदी के दौरान चालीस सिख सैनिकों अपने पदों को छोड़कर भाग गए थे। सो ये मेला आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट रहेगा। आगे बढ़ते हैं गाइस, ये कुछ रीसेंट फेस्टिवल्स हैं जो कि अभी हाल फिलहाल में मनाए गए। लाइक माघी बिहू मनाया गया है असम में और इसे हम भोगाली बिहू के नाम से भी जानते हैं। गंगा सागर मेला वेस्ट बंगाल में मनाते हैं। मेदाराम जात्रा फेस्टिवल तेलंगाना में मनाया जाता है। जलीकट्टू फेस्टिवल तमिलनाडु से जुड़ा है। Sarhul festival Jharkhand, Meemkut festival Mizoram, Bhagoria festival M P और चेरचेरा फेस्टिवल छत्तीसगढ़। सो इसे आप लोग नोट करके रखिएगा। आगे बढ़ते हैं गाइस, ये कुछ पंजाब से जुड़े ही इंपॉर्टेंट CURRENT AFFAIRS की one liner statements. Like Rakhi Gupta Bhandari ने पंजाब के राज्यपाल प्रधान सचिव का पद संभाला है। पंजाब सरकार ने गानों में हथियारों के प्रदर्शन पर पूर्ण प्रतिबंध लगा दिया। पंजाब सरकार ने अपने कर्मचारियों के लिए पुरानी पेंशन योजना की वापसी की। एशिया के सबसे बड़े कंप्रेस्ड बायोगैस प्लांट का उद्घाटन पंजाब में हुआ। पंजाब में एक विधायक एक पेंशन स्कीम भी अभी हाल फिलहाल में शुरू करी गई। आगे आ जाते हैं एंड सेशन को आप सभी लोग एक बार लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिए ताकि और भी स्टूडेंट्स तक ये क्लास उनकी पहुंच सके। क्वेश्चन नंबर टू है, हाल ही में कौन सा देश अपने पचहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस पर जवाहरलाल नेहरू के चित्र वाला डाक टिकट जारी करेगा? बांग्लादेश, श्रीलंका, केप वर्दे या फिर इंडिया?
सो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी यानी कि श्रीलंका। आगे बढ़ते हैं गाइस। सो अगर हम इसकी बात करते हैं, श्रीलंका ने चार फरवरी दो हज़ार तेईस को अपने पचहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस समारोह के हिस्से के रूप में भारत के पहले प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू के चित्र सहित एक स्मारक डाक टिकट जारी करने की योजना बनाई है। और ये डिसाइड किसने किया है कि हम ऐसा करने वाले हैं? श्रीलंका की अगर जब हम बात करते हैं तो वो दिनेश गुणावर्धने ने ऐसा डिसाइड किया है। आगे बढ़ते हैं गाइस। सो ये रहा आपके सामने श्रीलंका और श्रीलंका की कैपिटल है श्री जयवर्धनीपुरम कोटी। यहाँ के प्रधानमंत्री हैं दिनेश गुणावर्धने और यहाँ के आपको प्राइम मिनिस्टर मिल जाते हैं, सॉरी यहाँ के आपको प्रेसिडेंट मिल जाते हैं रनिल विक्रमासिंघे। प्रधानमंत्री आपके आ, हो जाते हैं दिनेश गुणावर्धने। आगे बढ़ जाते हैं गाइस, क्वेश्चन नंबर थर्ड। हाल ही में आर्मेनिया में भारत के अगले राजदूत के रूप में किसे नियुक्त किया गया? नीलाक्षी साहा सिन्हा, सुंदर रमन राममूर्ति, साजी केवी या फिर प्रसून जोशी को नियुक्त किया गया है। तो आपको बता दें कि अभी हाल फिलहाल में नरेंद्र मोदी जी की ट्रांसलेटर जिनका नाम है नीलाक्षी साहा सिन्हा, इनको चुना गया है आर्मेनिया की जब हम बात करते हैं आर्मेनिया में भारत के अगले राजदूत के रूप में। सो यहाँ पर आंसर हो जाएगा आपके सामने ऑप्शन नंबर ए। आगे बढ़ते हैं गाइस अगले सवाल के ऊपर और अभी कुछ रीसेंट अपॉइंटमेंट्स हैं, लाइक बी आर ओ में तैनात होने वाली पहली महिला अधिकारी बनी है शुरबी जखमोला। आगे बढ़ते हैं, रत्न एवं आभूषण परिषद के चेयरमैन संयम मेहरा जो है चुने गए हैं। नेक्स्ट पे बढ़ते हैं, सियाचिन में तैनात होने वाली पहली महिला अधिकारी शिवा चौहान बनी है। उत्तर प्रदेश की पहली महिला पुलिस कमिश्नर लक्ष्मी सिंह यहाँ पर बनाई गई हैं। आगे बढ़ते हैं गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर, क्वेश्चन नंबर फोर। हाल ही में किस देश के राष्ट्रपति ग्यूएन जुआन फुक ने इस्तीफा दिया है? इटली, स्लोवानिया, ब्राजील या फिर वियतनाम ने यहाँ पर दिया है। तो इस क्वेश्चन का जो सही जवाब है वो आप सभी लोग कमेंट सेक्शन में ज़रूर इसका आंसर करेंगे। सो क्या हो जाता है, ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर आपके सामने सही जवाब है। आगे बढ़ते हैं गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर, क्वेश्चन नंबर फाइव, और कह रहा है कोरबा ऑर्डिनेंस फैक्ट्री में क्लाशनिकोव एक के दो सौ तीन असॉल्ट राइफलों का निर्माण शुरू हो गया। कोरबा ऑर्डिनेंस फैक्ट्री किस राज्य में स्थित है? तो बताइएगा आंसर, ये कहाँ पर आ जाती है? यू पी में, गुजरात में, एम पी में या फिर ये महाराष्ट्र में आ जाएगी। तो आपको बता दें कि इसे बनाया जा रहा है आपके यू पी के अंदर अमेठी में। सो ये आपके सामने बिल्कुल सही जवाब है। और अगर आपकी बात करते हैं तो ये ए के टू हंड्रेड एंड थ्री ये भारत में इसका निर्माण शुरू हो गया है और इंडिया और रशिया का ये एक जॉइंट प्रोजेक्ट है, तो इसे आप लोग नोट करके रखेंगे।
आगे बढ़ते हैं गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। और अच्छा, ये कुछ आपके सामने यू पी का स्टैटिक जीके है, इसे आप देखिए कि कैपिटल जो है हो जाती है लखनऊ। इसका जो फॉर्मेशन हुआ था यू पी का चौबीस जनवरी उन्नीस सौ पचास, लोकसभा सीटें अस्सी, राज्यसभा सीटें इकतीस, जिले पचहत्तर हैं, डैम रिहान डैम है, टाइगर रिजर्व चार है, नेशनल पार्क्स एक आपको मिलेगा इसके अंदर। आगे बढ़ते हैं गाइस, नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा कि आठवां राष्ट्रीय आपदा प्रतिक्रिया बल दिवस कब मनाया जाता है? उन्नीस जनवरी, दस जनवरी, बारह जनवरी या फिर ये एक जनवरी को मनाया जाता है। तो गाइस आपको बता दें कि ये जो है उन्नीस जनवरी दो हज़ार तेईस आपने याद रखना है। सो ऑप्शन यहाँ पर आपके सामने ए वाला बिल्कुल सही जवाब है। आगे क्वेश्चन में बढ़ते हैं नेक्स्ट सवाल के ऊपर। और अगले देखो ये कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, लाइक एक जनवरी को ग्लोबल फैमिली डे मनाते हैं, चार जनवरी को विश्व ब्रेल दिवस, पाँच जनवरी को नेशनल बर्ड्स डे, छः जनवरी को world day of war orphans, नौ जनवरी को एन आर आई डे, प्रवासी भारतीय दिवस मनाते हैं, दस जनवरी को विश्व हिंदी दिवस और ग्यारह जनवरी को लाल बहादुर जी की लाल बहादुर शास्त्री जी की पुण्यतिथि मनाई जाती है। क्वेश्चन नंबर सेवन आपके सामने स्क्रीन पर ये है, प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने हाल ही में जनवरी दो हज़ार तेईस में किस शहर में सांसद खेल महाकुंभ के दूसरे चरण का उद्घाटन किया? सो वाराणसी, बस्ती या फिर कानपुर। अगर हम इसकी बात करते हैं तो बस्ती जो है ये आपके सामने ऑप्शन नंबर बी सही जवाब है। और अगर हम बात करते हैं तो सांसद खेल महाकुंभ का जो दूसरा चरण है ये पीएम मोदी जी ने वर्चुअली यानी वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से इन्होंने इसका अनावरण किया है। आगे बढ़ते हैं गाइस। सो नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा कि हाल ही में जनवरी दो हज़ार तेईस में किसे भारत का उपराष्ट्रपति सुरक्षा सलाहकार नियुक्त किया गया है? सो विनय कुमार सक्सेना, पंकज कुमार सिंह, अजीत डोभाल या फिर चेतन शर्मा। सो गाइस इस क्वेश्चन का जो सही जवाब है वो है यहाँ पर पंकज कुमार सिंह, यानी ऑप्शन नंबर बी। आगे बढ़ते हैं। सो, ये था गाइस आज का हमारा सेशन और आप सभी लोग इस सेशन को ज़रूर लाइक और शेयर कर दीजिएगा और अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much and have a nice day.